स्वागत है दोस्तों आपका चौथे यूनिट में, जहां पे हम लोग Exception Handling और Multithreading के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको एक्सेप्शन के बारे में बताया था, जैसा एक्सेप्शन का डेफिनेशन, टाइप और उसको किस तरह से इस्तेमाल करना है। उसी तरह से आज हम लोग जानेंगे Multithreading के बारे में। तो आइए अपने वीडियो लेक्चर की शुरुआत करते हैं आज के लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स के बाद में। सबसे पहले जो हम लोग देखते हैं हमेशा की तरह डेफिनेशन ऑफ मल्टी थ्रेड। तो मल्टी थ्रेड तो बाद में, पहले हम लोग जानेंगे what is thread. Thread is a light weight process. Java में लाइट वेट प्रोसेस को बोला जाता है थ्रेड। मैं एक बार और क्लियर कर दूं, सी प्रोग्रामिंग के वक्त भी बताया था, जब भी कोई प्रोग्राम अंडर एग्जीक्यूशन होता है, प्रोसेसर का टाइम जब किसी प्रोग्राम को मिलता है तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोसेस, और उसमें भी लाइट वेट प्रोसेस, ठीक है, जो भी लाइट वेट प्रोसेस होती है उसको हम लोग बोलते हैं थ्रेड, ठीक। इट, अब उसको लाइट वेट क्यों बोलते हैं तो नेक्स्ट लाइन में उसका आंसर दिया है, it does not have its own body for execution, that's why thread is known as light weight process. Thread का अपना एग्जीक्यूशन का बॉडी नहीं होता है, तो एग्जीक्यूशन के लिए it always depend on some another program. तो जो लाइट वेट प्रोसेस होती है जावा में उसी को हम लोग बोलते हैं थ्रेड, और प्रोसेस यानी क्या, program under execution. Multithreading in Java is process of executing multiple thread. अब हम लोग जानेंगे Multithreading क्या है। Multithreading in Java is a process of executing multiple threads simultaneously. एक से ज्यादा थ्रेड्स को एक से ज्यादा टास्क के लिए एक ही बार में एग्जीक्यूट करने को हम लोग क्या बोलते हैं, Multithreading। और इसका इस्तेमाल जावा में होता है टू अचीव मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग मित्रों ये एक कंसेप्ट है जहां पे हम लोग एक ही वक्त में एक से ज्यादा काम कर रहे हैं। जैसे कि इसी वीडियो में अभी आप लोग स्क्रीन पर ये स्लाइड भी मेरी देख रहे हो, उसी वक्त मेरे आवाज भी सुन पा रहे हो, तो ऑडियो और विजुअल दोनों चीजें चल रही है, ठीक है। तो हम लोग इसको भी बोलेंगे it is one multitasking. Synchronize हो रहा है, मेरी ऑडियो क्लिप आपके वीडियो के साथ साथ में चल रही है, तो दो अलग-अलग टास्क एक साथ में हम लोग कर रहे हैं। आप इंटरनेट पे इसको देख रहे हो तो ब्राउजर के अंदर भी एग्जीक्यूट हो रहा है। तो एक से ज़्यादा काम जब हम लोग करते हैं किसी एक एप्लीकेशन में तो हम लोग उसको बोलते हैं मल्टीटास्किंग। तो मल्टीटास्किंग ये कंसेप्ट हो गया। इसको दो तरीके से इस्तेमाल करते हैं लोग, मल्टी प्रोग्रामिंग के जरिए या मल्टी थ्रेडिंग। तो जावा ने इस्तेमाल किया है मल्टी थ्रेडिंग, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। सबसे पहले हमने देखा what is thread. Thread is a light weight process, और जब एक से ज़्यादा थ्रेड का आप इस्तेमाल करते हो एक साथ एग्जीक्यूट करने के लिए किसी टास्क को, तो हम लोग उसको बोलते हैं Multithreading। अब जावा में थ्रेड को इंप्लीमेंट करना है, जैसा एक्सेप्शन हमने इंप्लीमेंट किया था, तो वैसे ही थ्रेड अगर इंप्लीमेंट करना है तो दो चीजें इसके लिए, दो तरीके अवेलेबल है। एक तो सीधे आप थ्रेड क्लास से थ्रेड बना सकते हो या इंप्लीमेंट कर सकते हो रनेबल इंटरफेस, ठीक है। तो thread class and runnable interface, ये दो तरीके हो गए मल्टी थ्रेडिंग इन्वायरमेंट जावा में बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने डेफिनेशन देखा, Multithreading के बारे में जाना, मल्टीटास्किंग कंसेप्ट को हमने समझा, और थ्रेड किस तरह से बनते हैं जावा में ये हमने जाना। मल्टी थ्रेड इन्वायरमेंट चाहे तो हम लोग थ्रेड क्लास के जरिए बनाएंगे या रनेबल इंटरफेस के जरिए हम लोग उसको बनाएंगे। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी एक चीज जो जरूरी होती है कि लाइफ साइकिल ऑफ थ्रेड।
Multi threading environment में किसी एक सिंगल थ्रेड की लाइफ साइकिल क्या होती है तो उसको जानने के लिए यहाँ पे मैंने एक फिगर का सहारा लिया, इसको हम लोग समझेंगे। हम लोग सबसे पहले एक थ्रेड ऑब्जेक्ट बनाएँगे तो जो थ्रेड ऑब्जेक्ट बनता है वो सबसे पहले होता है न्यू स्टेज पे। तो यहाँ जैसे आप लोग देख रहे हो ये ब्लॉक्स में यहाँ पे क्या है, ये स्टेट्स है, ठीक है। तो इन स्टेट के बीच में जो स्विचिंग होती है तो उसके लिए हम लोग अलग अलग मेथड का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि कंस्ट्रक्टर है, ये new thread, new thread constructor के ज़रिए हम लोग कहाँ जाते हैं, न्यू स्टेट पे। थ्रेड यहाँ पे आपका बॉर्न होता है, क्रिएट होता है। फिर उसके बाद में एक तो वो एग्जीक्यूशन के लिए जाएगा या सीधे डेड हो जाएगा। तो एग्जीक्यूशन के जाने के लिए हम लोग उसके ऊपर थ्रेड ऑब्जेक्ट पे कॉल करते हैं स्टार्ट नाम की मेथड। लेकिन अगर आपको लगा कि नहीं ये थ्रेड की ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं थी तो आप लोग उस पर कॉल कर सकते हो डिस्ट्रॉय मेथड। तो थ्रेड क्रिएट होने के बाद में, बॉर्न होने के बाद में एक तो जाएगा एग्जीक्यूशन स्टेज पे या डेड स्टेज पे। अब आप यहाँ पे ध्यान दो कि एग्जीक्यूशन ब्लॉक है, इसमें दो स्टेजेस है, रनेबल एंड रनिंग। तो थ्रेड क्रिएट होते ही सीधे एग्जीक्यूशन को नहीं जाता है, तो वो एक प्रिपेयर्ड स्टेट करके होती है जहाँ पे क्यू बना रहता है, जो अगले क्यू यहाँ पे होता है उन थ्रेड का जो एग्जीक्यूशन के लिए अवेलेबल है। तो क्रिएट होने के बाद में आपका थ्रेड कहाँ जाएगा, रनेबल में, और फिर रनेबल से जाएगा रनिंग में। तो यहाँ से आया स्टार्ट के जरिए, स्टार्ट से रनेबल में आने के बाद में रन मेथड के थ्रू वो जाएगा रनिंग में, ठीक है। उसके बाद में यील्ड मेथड अगर कॉल हुई तो वापस वो चले जाएगा रनेबल में। तो इस तरह से यहाँ पे जितना देर उसका टाइम है थ्रेड का, रनेबल से आएगा, रनिंग में अपना उतना टाइम लेगा। एक तो वो ब्लॉक हो जाएगा, अगर कोई ऐसी रिसोर्स को कॉल कर रहा है जो वहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं तो कहाँ चले जाएगा, वेटिंग स्टेट पे, ठीक है। या फिर हो सकता है उसका काम पूरा हो गया तो वो सीधे कहाँ चले जाएगा, डेड स्टेट पे। लेकिन अगर उसका टाइम पूरा एग्जीक्यूशन का होने का है, ठीक है, और उसका टाइम आउट हो गया तो फिर से वो थ्रेड ऑब्जेक्ट रनिंग स्टेट से कहाँ चले जाएगा, रनेबल पे। तो उसके लिए यहाँ पे यील्ड मेथड कॉल्ड होती है। फिर से वो रन मेथड के जरिए आएगा रनिंग में, तो अपना पूरा एग्जीक्यूशन करेगा। फिर से किसी रिसोर्स की, फॉर एग्जांपल प्रिंटर की डिमांड किया और प्रिंटर फिलहाल अवेलेबल नहीं, तो वो कहाँ चले जाएगा, वेटिंग स्टेट पे, ठीक है, स्लीप मोड में चले जाएगा या वेट पे। वेटिंग स्टेट से फिर से रनिंग में आना है तो वहाँ पे उसके लिए नोटिफाई, नोटिफाई ऑल, इस तरह की मेथड्स हैं, उनका इस्तेमाल करके फिर से वेटिंग स्टेट से वो कहाँ आएगा, रनिंग में। तो सीधे रनिंग में नहीं आता है, रनेबल के वाया रनिंग में आएगा। तो किसी भी स्टेज पे हम लोग किसी भी थ्रेड को डेड कर सकते हैं, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। जैसा वेटिंग में और उसको रिसोर्स अवेलेबल ही नहीं और आपने एग्जिट कर दिया एप्लीकेशन, तो वो सीधे कहाँ जाएगा, डेड स्टेट में, तो वहाँ पे कॉल होगी डिस्ट्रॉय मेथड। तो इस तरह से ये लाइफ साइकिल की फिगर है और इसमें ये जो चार महत्वपूर्ण स्टेट है, न्यू बॉर्न, एग्जीक्यूशन, वेट जिसको ब्लॉक भी बोला जाता है, और डेड, ये स्टेट आपके लिए जानना जरूरी है। तो जब अगर पेपर में क्वेश्चन आता है explain the life cycle of thread, तो आपको वहाँ पे ये फिगर बनानी है और जो एक्सप्लेनेशन मैंने अभी बताया और यहाँ पे स्क्रीन पे आपके साथ में भी अवेलेबल है, इसको आपको लिखना जरूरी है। चार मार्क के लिए पेपर में आता है इस तरह का, explain the life cycle of thread. तो आप पहले थ्रेड की डायग्राम बनाइए और फिर नीचे स्टेट्स लिखिए। तो यहाँ पे जैसा बताया new state, runnable and running, ये दोनों मिलके बनाता है एग्जीक्यूशन स्टेज। फिर है वेट जिसको हम लोग बोलते हैं ब्लॉक, और पांचवी स्टेट है डेड या इसी को बोलते हैं टर्मिनेटेड।
हर स्टेट पे कोई ना कोई सिस्टम कॉल या फिर मेथड हम लोग यूज़ करते हैं थ्रेड क्लास की। जैसे यहाँ पे स्टार्ट, रनेबल पे मेथड जो होगी आपकी वो रन होगी। रनिंग पे हम लोग यील्ड मेथड या डिस्ट्रॉय मेथड या वेट मेथड अप्लाई करेंगे तो अगले स्टेट पे हम लोग जाते हैं। जैसे डिस्ट्रॉय कॉल किया तो रनिंग से आप कहाँ पे जाओगे, डेड पे। तो हर स्टेट पे अलग अलग मेथड्स अप्लाई होती। तो यहाँ पे फिर से डिस्क्रिप्शन दिया है न्यू स्टेट के बारे में, रनेबल, रनिंग, वेट और डेड का, जो मैंने अभी आपके ये स्लाइड समझाते वक्त बताया है, वही एक्सप्लेनेशन यहाँ स्लाइड में भी अवेलेबल है। तो इस तरह से पांच अलग अलग स्टेट्स में से एक थ्रेड अपनी लाइफ में थ्रू आउट जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं और एक बार क्लियर कर दूं कि आप लोग कितनी भी बार wait to running, running to runnable, runnable to फिर से रनिंग, रनिंग टू वेटिंग, तो हम लोग इस तीन स्टेट में कितनी भी बार जा सकते हैं किसी थ्रेड को लेके, लेकिन थ्रेड की लाइफ साइकिल में न्यू स्टेट एक बार आएगा और डेड स्टेट एक बार। ठीक है, बीच में ये तीनों स्टेट कई बार आ सकते हैं। ठीक है, अब देखेंगे मेथड्स। जैसा कि बताया मल्टी थ्रेड के लिए हम लोग थ्रेड क्लास का इस्तेमाल करते हैं। तो थ्रेड क्लास में जो मेथड्स अवेलेबल है वो है स्टार्ट। किसी भी थ्रेड को क्रिएट करने के बाद में ट्रिगर करना जरूरी है, तो ट्रिगरिंग के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं स्टार्ट मेथड। किस तरह, तो वो अगले एग्जाम्पल में मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, हर प्रोग्राम में जैसा आपको पता है कि मेन मेथड जरूरी होती है, वैसे ही हर थ्रेड के लिए एग्जीक्यूशन के लिए रन मेथड जरूरी होती है। तो किसी मेन में हम लोग इस रन को भी कॉल करेंगे, किस तरह से कॉल करते हैं वो देखेंगे। तो जब भी हम लोग थ्रेड पे स्टार्ट मेथड अप्लाई करते हैं तो ये स्टार्ट मेथड कुछ और नहीं, बस इस रन मेथड को ही कॉल करता है। वेटिंग स्टेट में डालना है तो स्लीप मेथड का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। करंट थ्रेड है उसके बारे में अगर मुझे कोई जानकारी चाहिए, उसकी आईडी चाहिए, नाम चाहिए, या उसे कहीं तो भी वर्किंग में लाना है तो इस मेथड का इस्तेमाल करेंगे। वेट स्टेट में अगर आपको डालना है, क्यू में ब्लॉक में डालना है वहाँ पे आपको, तो जॉइन मेथड का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। हर थ्रेड की अपनी प्रायोरिटी होती है, बाय डिफॉल्ट प्रायोरिटी होती है फाइव, जीरो टू टेन तक की रेंज, वन टू टेन तक की इसकी वैरी होती है रेंज। बाय डिफॉल्ट हर थ्रेड की प्रायोरिटी होती है फाइव। तो प्रायोरिटी अगर आपको चेक करना है थ्रेड की तो हम लोग गेट प्रायोरिटी मेथड का भी इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह की मेथड्स है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी ज़रूरी है, तो उन मेथड का मैंने यहाँ कलेक्शन किया और मीनिंग भी बताया, आप एक बार अच्छे से देख लें इनका। अब हम लोग देखेंगे इस्तेमाल मल्टी थ्रेड का प्रोग्राम में किस तरह से करते हैं। तो मैंने यहाँ पे दोनों तरह के एग्जाम्पल लिए जिसमें थ्रेड क्लास का और रनेबल इंटरफेस का इस्तेमाल किया है सेम प्रोग्राम के लिए। तो जब कभी भी दोस्तों आप लोग थ्रेड का इस्तेमाल करो तो हमेशा ध्यान रहना है कि आपको उसको एक्सेप्शन मैकेनिज्म के अंदर ही यूज करना है। थ्रेड विदाउट ट्राई ब्लॉक हम लोग नहीं इस्तेमाल करेंगे, हमेशा उसके लिए ट्राई और कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे। अब किस तरह से, तो मैंने एक पहले थ्रेड क्लास बनाई। अब ये टी डेमो जो है ये मेरी थ्रेड क्लास है, क्यों? क्योंकि मैंने इसको एक्सटेंड किया थ्रेड से।
ये थ्रेड इनबिल्ट क्लास है, java डॉट लैंग्वेज पैकेज में अवेलेबल है, तो पैकेज इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं। तो हमने T dot T underscore demo ये क्लास बनाई थ्रेड से, that's why T demo becomes a thread. अब ये थ्रेड बन गया तो इसके एग्जीक्यूशन के लिए जो मेथड लगेगी, आप ध्यान दो कि ये कौन सी है, रन। जैसे आप लोग अब तक वॉइड शो डिस्प्ले गेट नाम देते थे, लेकिन अब थ्रेड है, थ्रेड के लिए हमेशा मेथड का नाम क्या होगा, रन। और हमेशा इसी तरह से होगा, पब्लिक वॉइड रन, कोई आर्ग्यूमेंट रिसीव नहीं करेगा। अब हमने यहाँ थ्रेड की बॉडी डिफाइन की, तो मैंने इसमें क्या किया, थ्रेड की जो भी आईडी है, जो भी करंट रनिंग थ्रेड होगा मेरा, उसकी जो भी करंट आईडी होगी वो मैंने यहाँ पे लेने के लिए कोड लिखा है। मेन फंक्शन के अंदर हम लोग गए उसी क्लास में, वहाँ पे क्या किया मैंने, एक एन एट नाम का बनाया ताकि आठ थ्रेड मैं क्रिएट कर सकूँ। और उसके बाद में मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट को कॉल किया है। ऑब्जेक्ट बनने के बाद में, थ्रेड का ऑब्जेक्ट बनने के बाद हमने क्या किया, सिंपली टी डॉट स्टार्ट, क्योंकि हमको किसको कॉल करना है, रन। रन मेथड सीधे कॉल नहीं होती, तो उसको कॉल करने के लिए हमेशा मुझे कॉल क्या करना पड़ेगा, टी डॉट स्टार्ट, यानी कि मुझे थ्रेड को स्टार्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ जीरो टू एट हम लोग क्या करने वाले हैं, जीरो टू सेवन यहाँ पे थ्रेड बनाने वाले हैं, आठ थ्रेड बनाने वाले। तो हर रनिंग थ्रेड के बारे में जो भी जानकारी है वो डिस्प्ले करने का काम करेगा मेरा ये रन मेथड। अब इसी एप्लीकेशन को अगर हम लोग रनेबल के साथ में बदलते हैं, इंटरफेस के साथ साथ में करते हैं, तो सिर्फ चेंज कहाँ पे होगा, पूरा प्रोग्राम एज it is अगर आप देखेंगे तो सिर्फ चेंज कहाँ पे है, तो यहाँ पे हमने टी अंडरस्कोर डेमो का टी ऑब्जेक्ट बनाया था, जबकि रनेबल अगर इंटरफेस लिया तो आपको सिर्फ उतना ही चेंज करना है। क्या करना है, टी ऑब्जेक्ट डेमो क्लास से न बनाते हुए कहाँ से बनाना है, थ्रेड से। और टी डेमो को क्या करना है आपको, एज एन आर्ग्यूमेंट। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलेंगे object chaining. T demo class का हमने ऑब्जेक्ट बनाया और उस ऑब्जेक्ट को हमने इनिशियलाइज किस पे किया, थ्रेड पे। अब यहाँ पे बाकी सारा प्रोग्राम एज it is. तो बस इतना सा चेंज है। जब आप लोग दोनों तरीके से बना सकते हो, थ्रेड क्लास के जरिए भी, रनेबल भी। अब जब आगे हम लोग एपलेट का इस्तेमाल करेंगे, आप ये, ये रनेबल इंटरफेस क्यों दिया गया है ये मैं यहाँ पे क्लियर कर दूं, क्योंकि जावा में आपको पता है multiple inheritance via both classes नहीं होता। थ्रेड अगर क्लास ही होती थी और कल को चल के अगर मुझे डेमो नाम का एक थ्रेड क्लास भी बनाना है और एपलेट भी बनाना है, तो मुझे दो बार एक्सटेंड्स वापरना पड़ता था, demo extends thread comma extends applet, जबकि ये जावा में अलाउ नहीं। तो ऐसे केस में हम लोग डेमो एपलेट तो कर लेंगे, extend applets comma implements runnable करेंगे, तो एक डेमो क्लास को मैं एपलेट भी बना सकता हूँ, रनेबल भी। तो इस तरह की एडजस्टमेंट के लिए जावा ने थ्रेड क्लास भी दिया और रनेबल इंटरफेस भी। ठीक है विद्यार्थी मित्रों, तो आज हमने देखा मल्टी थ्रेडिंग, जहाँ पे हमने थ्रेड की डेफिनेशन को जाना, मल्टी थ्रेडिंग क्या, मल्टीटास्किंग क्या, थ्रेडिंग के दो तरीके से इम्प्लीमेंटेशन के वे जो है थ्रेड क्लास और रनेबल वो भी हमने देखे, मेथड्स देखी, लाइफ साइकिल ऑफ थ्रेड देखा, मेथड्स और लाइफ साइकिल और डेफिनेशन काफ़ी ज़रूरी है आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और यहाँ पर मैं कुछ क्वेश्चंस आपके लिए छोड़ रहा हूँ जिनको आपको लिखना है आपकी नोटबुक में रेगुलर। इन क्वेश्चंस के आंसर्स फाइंड आउट करने, जो इस वीडियो लेक्चर को अगर आप ध्यान से सुनो तो मिल जाएंगे। ठीक है, अगर कोई डिफिकल्ट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए see you and good bye.